आज हम बनाने वाले हैं घर के बेसिक सामान से माउथ मेल्टिंग ऐसी मिठाई जिसको खाने के बाद आप इसके हो जाएंगे दीवाने। हेलो Foodie, मैं हूं इंदु और मैं स्वागत करती हूं आपका अपने चैनल में। तो फटाफट से देख लेते हैं कि इसको मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने दो कप ले लिए हैं बेसन, घर का बेसिक बेसन है, बिल्कुल जो नॉर्मल बेसन हम इस्तेमाल करते हैं ना वही है। और थ्री टेबल स्पून यहाँ पे दूध लिया है, बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर का। और थ्री टेबल स्पून लिया है मेल्टेड घी। घी की जगह आप डालडे का इस्तेमाल कर सकते हैं, बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरा रिकमेंडेड आपको ये है कि आप घी का इस्तेमाल करें, बहुत tasty आपकी मिठाई बनेगी। और जो टेबल स्पून होते हैं ना, वो जो हम नॉर्मल घर में स्पून यूज़ करते हैं, एक टेबल स्पून में दो स्पून होते हैं। और इसके बाद ना जो मिश्रण हमने बनाया है इसको बहुत अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेना है और उसके बाद एक छन्नी की सहायता से इसको छान लेना है। अगर आपको मतलब ये लगे कि इतना ज़्यादा कौन छानेगा, तो आप मिक्सी जार में इसको एक मिनट के लिए चला सकते हैं। इससे होगा ये कि जो हमारा बेसन है वो बिल्कुल आपको रवे की तरह लगने लगेगा, दानेदार सा हो जाएगा, इतना प्यारा बिल्कुल मखमली सा लगेगा, इतना अच्छा लगेगा आपको। तो जैसे मेरे पास जो लास्ट की चीज़ें बची थी, जो नहीं छन्नी से छन रही थी, उनको मैंने मिक्सी में पीस लिया था। अगर आप चाहें तो पहले से मिक्सी में पीस पीस सकते हैं। और इसको पीसने के बाद ये देखिए इसका टेक्सचर आप देखेंगे ना, बिल्कुल मखमली बिल्कुल है। उसके बाद यहाँ पे मैं जो अब घी ले रही हूँ वो ले रही हूँ थ्री फोर्थ कप, यानी कि एक कप से थोड़ा सा कम। कुल मिला के यहाँ पे घी हमारा इस्तेमाल होगा एक कप, यानी दो कप अगर आप बेसन ले रहे हैं तो एक कप घी इस्तेमाल होगा, जिसमें से वन फोर्थ कप हमने जो है पहले ही अपना डाल दिया था। कुल मिला के टोटल हमको एक कप घी इस्तेमाल करना है और इस समय मैंने थ्री फोर्थ कप घी का इस्तेमाल किया है। और बहुत अच्छे से हमको खुशबू आने तक बेसन को चलाते जाना है। और आप देख रहे होंगे कि जो हलवाई होते हैं ना, वो इस तरीके से बेसन को चलाते हैं, करछी को उल्टा करके, और हम लोग ना इस तरीके से चलाते हैं, तो काफ़ी डिफरेंस होता है। इस तरीके से जब आप चलाएंगे ना करछी को उल्टा करके, तो क्या होगा ना कि आपके हाथों में दर्द नहीं होगा। अब हमें क्या करना है ना, आधा कप दूध को धीरे धीरे डालना है। आपको ये लगेगा कि ये क्या हो गया, बबल से आने लगे, कहीं ये हलवा जैसा ना बन जाए। अभी आप देखेंगे ना कि इससे होगा ये दानेदार सा इसका टेक्सचर हो जाएगा, जो दानेदार वाली टेक्सचर होती है बिल्कुल वैसी हो जाएगी, क्योंकि हम यहाँ पे बना रहे हैं mohanthal, जिसको बनाना सबको लगता है बहुत कठिन है, लेकिन आज मैं आपको इतना इजी वे बता रही हूँ जिससे आप इसको बहुत आसानी से बना लेंगे। तो देखिए जो हमारा टेक्सचर उसका नॉर्मल हो गया है, उसने पूरा जो दूध है उसको सोख कर लिया है। उसके बाद हमने गैस बंद करके उसको ठंडा होने के लिए रख लिया था, लेकिन दो तीन मिनट के लिए आप चलाते रहना, ताकि उससे होगा ये कि वो जलेगा नहीं, ठीक है। उसके बाद अब हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक कप शक्कर लिया है, थोड़ा सा केसर लिया है, थोड़ा सा रेड फूड कलर होता है वो एक पिंच डाला था, और इलायची पाउडर, जिससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और इस इस समय ना हमको एक तार की चाशनी चाहिए, हमको दो तार की बिल्कुल भी चाशनी नहीं चाहिए, एक तार की हमें चाशनी रखनी, चिपचिपी सी थोड़ी ऊपर होती है। और जैसे ही तार आपका बनने लगेगा ना, आपको तुरंत जो है इस चाशनी को बंद कर देना है। और जो हमारा बेसन ठंडा हुआ रखा है उसमें इस चाशनी को बहुत अच्छे से मिक्स करना है। और अभी हमने गैस नहीं चलानी है जब तक ये बहुत अच्छे से मिक्स ना हो जाए। जैसे ही हमारा मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम गैस चलाते जाएंगे और ये बहुत इजी ना आपका बहुत अच्छे से फिट जाएगा, एकदम से कढ़ाई छोड़ने लगेगा। जैसे ही आपका कढ़ाई छोड़ने लगेगा आप समझ जाना कि जो आपकी मिठाई है वो बिल्कुल तैयार हो गई है। किसी भी बर्तन पे घी लगा के ग्रीस करके इसको लगा देना है। और एक चीज़ मैं और बोलूँगी, जो मोहनथाल है ना, इसको जो बनने का तरीका है कुछ डिफरेंट होता है बेसन की बर्फ़ी से। ऐसे ही इसका सेट होने का तरीका है, यानी कि 10 से 12 घंटे लगते हैं इसको सेट होने में, कम से कम 6 घंटे तो लगते ही हैं। लेकिन मैंने जब ये मिठाई बनाई थी ना, घर में इतनी खुशबू आने लगी थी कि मेरे यहाँ के बच्चों ने तो बोला नहीं फटाफट से काटो, तो मैंने एक घंटे बाद इसे निकाल दिया था। टेस्टी तो बहुत ज़्यादा थी लेकिन बहुत अच्छे से सेट नहीं हुई थी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बिल्कुल परफेक्ट मिठाई निकले सेट होके, तो आप इसको छः घंटे बाद ही निकालना। डेकोरेशन करने के लिए मैंने यहाँ पे सिल्वर वर्क यूज़ किया है। आप अपनी पसंद के कोई भी मेवे को या ड्राई फ्रूट्स जो भी आप पसंद करें उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और वैसे ही ये इतनी मिठाई माउथ मेल्टिंग है ना कि आपको मज़ा आ जाएगा खा के। आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। और मैं इससे भी अच्छे वीडियो आपके लिए लेके आती रहूँगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and thank you so much.